नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। सितंबर माह में तीन ग्रहों का बदलाव हो रहा है और ये बदलाव जब भी होता है ग्रहों का तो राशियों पर कुछ ना कुछ इसका प्रभाव पड़ता है। तो आइए जानते हैं आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, Facebook और Instagram पर हमें फॉलो करें। सितंबर का महीना शुरू होने वाला है और सितंबर का महीना जो है तीन प्रमुख ग्रहों का बदलाव है। सूर्य, बुध और शुक्र इस पर शामिल हैं। सूर्य और शुक्र दोनों ही सितंबर के महीने में सिंह राशि से कन्या राशि में जाएंगे, जबकि बुध इसी महीने में वक्री होंगे। ग्रहों के इस बदलाव से कई राशियों के करियर पर, आपकी आम जिंदगी पर बहुत सारा प्रभाव पड़ेगा, आपकी पर्सनल लाइफ पर प्रभाव पड़ेगा। कुछ की अच्छी होगी, कुछ की बिगड़ेगी, लेकिन ज़्यादातर लोगों की अच्छी होगी। सितंबर के महीने में ग्रहों के बदलाव से, ये तीन ग्रहों का जो बदलाव है, इससे क्या प्रभाव होगा आपकी राशि पर, इस विषय में हम बात करेंगे। देखिए, सूर्य जो है वो भी कन्या राशि में जाएंगे तो बुध के साथ बुध आदित्य योग का निर्माण होगा। शुक्र भी होंगे बुध के साथ तो क्या हो जाएगा, श्री लक्ष्मी नारायण योग का निर्माण भी होगा। और बुध जो है कुछ राशि वालों के लिए भद्र नामक पंच महापुरुष योग का भी निर्माण करेंगे। तो आपकी पर्सनल लाइफ हो, आपकी करियर भरी लाइफ हो, लव लाइफ हो, मैरिड लाइफ हो, शिक्षा की लाइफ हो, करियर की बात हो, तो वहाँ पर क्या प्रभाव पड़ेगा, कुछ राशि वालों के लिए बहुत अच्छा होने वाला है। तो हम उन्हीं राशि की बात करेंगे जिनके लिए सर्वोत्तम है। तो वृषभ राशि वालों के लिए अगर देखा जाए तो ये जो बदलाव है ग्रहों का, ये वो बहुत ही शुभ रहेगा। आपके करियर में बहुत अच्छा लाभ होने वाला है। आपकी प्रोफेशनल लाइफ, आपकी पर्सनल लाइफ, आपके सभी जगह पर आपको ज़बरदस्त लाभ मिलेगा। आपको अपनों का सपोर्ट मिलेगा, सीनियर का सपोर्ट मिलेगा। जो भी आप काम, व्यापार, धंधा करते हैं, जिस भी इंडस्ट्री से जुड़े हैं, वहाँ पर आपको बड़ा मान सम्मान, पैसा, पद प्रतिष्ठा मिलेगी। आप कम कोई कंपटीशन देना चाहते हैं, कोई एग्जाम देना चाहते हैं, सफलता मिलेगी, बेहतर परिणाम प्राप्त होंगे। फैमिली लाइफ की बात करें, लव लाइफ की बात करें, मैरिड लाइफ की बात करें तो अच्छा रहेगा। भाई बहन का सपोर्ट होगा, माता पिता का साथ होगा, अपनों का साथ होगा, पार्टनर के साथ मौज मस्ती होगी। हाँ, थोड़ा सोच समझ के शब्दों का प्रयोग करिएगा। सितंबर के महीने में आपको सेहत का भी थोड़ा ख्याल रखना पड़ेगा। तो वृषभ राशि वालों के लिए कोई समस्या नहीं है, छोटी मोटी समस्याएं हैं, उसका निवारण कर लेंगे तो बढ़िया वक्त है। आपको बढ़िया टॉप टेन में आप हैं। मिथुन राशि है दूसरी राशि, तो मिथुन राशि वालों के लिए सितंबर के महीने में सफलता ही सफलता है। प्रोफेशनल लाइफ में चमक आ जाएगी, यानी कि आपकी जो नौकरी, व्यापार, बिजनेस जो भी करते हैं उसमें चमक आने वाली है। आपकी प्रमोशन भी हो सकती है, नौकरी से व्यापार में, व्यापार से नौकरी में जा सकते हैं, या दोनों काम एक साथ चला सकते हैं। तनाव, टेंशन, जो चिंताएं थी, वो सब दूर होंगी। बिजनेस में बहुत लाभ होने वाला है। विदेश जाने का मौका, विदेश से पढ़ाई, विदेश से शादी, विदेश से जुड़ने का मौका आपको मिलेगा। एमएनसीज कंपनियों से जुड़ने का मौका मिलेगा। शिक्षा में आपका मन लगेगा, अच्छे स्टूडेंट्स होंगे आप, या स्कूल में पढ़ाई लिखाई अच्छी करेंगे। बच्चों का ध्यान जो है पढ़ाई और खेल कूद दोनों में रहेगा, तो थोड़ा माँ बाप उनका बैलेंस बना के रखें, ना खेल कूद ज़्यादा हो ना पढ़ाई ज़्यादा हो, बैलेंस बना रहे। और परिवार वालों के साथ थोड़ा सा आप सोच समझ कर बात करिएगा। घर के बड़े बुजुर्गों से थोड़ी तू तू मैं मैं हो सकती है। धन दौलत के लिए बहुत अच्छा है। विवाद, लड़ाई झगड़े, टेंशन को बढ़ाने से और बढ़ते हैं, खत्म करने से खत्म हो जाते हैं। बाकी सेहत पर भी ध्यान दीजिएगा। सब कुछ ओवरऑल देखा जाए तो आप भी टॉप टेन में हैं, आपके लिए भी बहुत बढ़िया है। बात करते हैं अगली राशि की, तो वो आएगी मिथुन के बाद कर्क राशि। तो कर्क राशि वालों का करियर बहुत चमकने वाला है, करियर की समस्याएं समाप्त होने वाली हैं, आपको अधिकतर मामलों में सफलता मिलेगी। बिजनेस व्यापार अच्छा चलेगा। आप कोई कंपनी चला रहे हैं, कोई इंडस्ट्री चला रहे हैं, फैक्ट्री चला रहे हैं तो आपको लाभ होगा। छात्र छात्राओं की पढ़ाई लिखाई में बहुत अच्छा इजाफा होने वाला है। फैमिली लाइफ काफी बेहतर होगी, परिवार में सुख शांति होगी, एक दूसरे का सपोर्ट होगा, प्यार इश्क मोहब्बत बहुत अच्छा होगा, कुंवारों की शादी हो जाएगी। आर्थिक मामलों में आपको प्रगति मिलेगी, फंसा हुआ पैसा, फंसा हुआ प्यार, फंसी हुई चीजें वापस आ जाएंगी, लाभ होगा। थोड़ी बहुत जो उन्नीस बीस सावधानी डेली रूटीन में रखनी होती है वो रखिए। महिलाएं भी बहुत अच्छा करने वाली, महिलाओं का भी काम चलेगा। किसी क्विज, किसी प्रतियोगिता में आपने कोई एग्जाम वगैरह दिया था या कुछ कुछ भी किया था तो उसका रिजल्ट अब मिल सकता है। अच्छा, कुंभ राशि है अगली राशि। तो कुंभ राशि वालों के लिए सितंबर का महीना बहुत ही बढ़िया, समृद्धिदायक रहेगा। भाग्य का पूरा साथ है आपके साथ। बिजनेस व्यापार बढ़िया चलेगा, नए नए आइडियाज, नए नए काम, नए नए दिमाग में चीजें आती जाएंगी। कंपनी बढ़िया चलेगी, नौकरी अच्छी चलेगी, फैक्ट्री अच्छी चलेगी। उच्च शिक्षा के लिए आपके लिए वक्त बहुत अच्छा है। अच्छे स्कूल कॉलेज से जुड़ने के लिए वक्त बहुत अच्छा है। संतान प्राप्ति, सुख प्राप्ति के लिए बहुत अच्छा है। उम्मीद, जो उम्मीदें हैं, जो उम्मीद, एक उम्मीद देखिए दो तरीके की उम्मीद होती है। एक तो एक आप खुद अपने से उम्मीद लगाते हैं वो भी पूरी होगी, और जो दूसरों ने आपसे उम्मीद लगा रखी है वो भी पूरी हो जाएंगी। पर्सनल लाइफ की बात करें तो इस समय आपका पार्टनर जो है आपके दिल के करीब होगा, कहीं घूमने फिरने, इधर उधर एंजॉय करने का मौका मिलेगा। आप मन अध्यात्म की तरफ भी लगेगा। पैसों से जुड़ा हुआ महीना है, पैसे अच्छे आएंगे, लकी रहेंगे, आप भी टॉप टेन में हैं। मीन राशि अगली राशि है। मीन राशि वालों के लिए महीना काफी सुखद है, भाग्यशाली है। ये करियर बनाने का मौका है, बेरोजगारों के लिए बहुत अच्छा है, या जिनकी नौकरी सही नहीं चल रही है उनके लिए बहुत अच्छा है। जहां आप काम करते हैं वहां की परेशानियों को समाप्त करने का ये मौका है। नई जगह पे आप जा सकते हैं, नई चुनौतियों का सामना करेंगे। शिक्षा के मामले में ठीक ठाक रहेगा। फैमिली लाइफ में काफी वक्त अच्छा गुजरेगा, सुकून से घर पर रोटी खा सकेंगे। परिवार वालों के साथ संबंध बेहतर रहेंगे। शादी हो सकती है, शादी की तरह अगर हो चुकी है तो तनाव दूर होगा। रोमांस करने का मौका आपको मिल सकता है, कहीं बाहर घूमने फिरने का भी मौका मिलेगा। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो मीन राशि, कुंभ राशि, कर्क राशि और मिथुन राशि और आपकी हो गई वृषभ राशि वालों के लिए ये बहुत ही अच्छा समय है। आप लोग सितंबर के महीने में कुछ अच्छा करेंगे, कुछ शानदार करने वाले हैं आप लोग। भाग्य आपका साथ दे रहा है। बाकी देखिए आपकी जन्म कुंडली पर निर्भर करेगा। अगर आपकी जन्म कुंडली पर क्या निर्भर करेगा कि वहां पर सितारे कैसे बैठे हैं। अगर वहां पर भी सितारे अच्छे बैठे हैं, आपने उपायों से उनको सही कर लिया और बेहतर कर लिया तो रिजल्ट अच्छे मिलेंगे। और अगर वहां पे सही नहीं किया तो रिजल्ट नहीं मिलेंगे, है ना। तो अब देखिए मैं आपको दो बात बताता हूँ, आपकी आंखें खोलने के लिए बात बता रहा हूँ। आप लोग अंध ज्योतिष में विश्वास ना करें। एक बाल्टी होती है, बाल्टी जिसमें पानी भरते हैं। अगर उस बाल्टी में छेद है तो कितना भी पानी भर लीजिए, घर तक पानी नहीं पहुंचेगा। कुएं से, नल से पानी घर तक नहीं पहुंचा पाएंगे, रास्ते में ही गिर जाएगा। अगर उस बाल्टी के छेद को बंद कर दिया तो पानी घर तक पहुंच जाएगा। तो ऐसे ही आपकी जिंदगी है। ऐसे ही आपकी जिंदगी में जो ग्रह है अगर वो खराब है तो उसका उपाय कर लीजिए तो उसके अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे। और अगर वो उसका उपाय नहीं करेंगे तो सारी जिंदगी पानी भरते रहिए, घर तक पानी नहीं पहुंचेगा। वहां मेहनत करेंगे, कुएं से पानी खींचेंगे या नल से भरेंगे, उठा के भी लेके आएंगे, घर वाले कहेंगे खाली बाल्टी ले आए। तो भैया उपाय तो करना पड़ेगा, आपके पास इसके अलावा और कोई रास्ता ही नहीं है। इस जन्म में तो आपके पास इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं है कि आप अपने जन्म कुंडली को समझें और उसके अनुसार काम करें और उसमें बैठे हुए ग्रहों का इलाज कराएं। बाकी अगले जन्म में भगवान क्या करेगा आपके साथ ये तो आप ही जानते हैं। तो कहते हैं ये जन्म अच्छा हो गया तो अगला जन्म अच्छा होगा। इस जन्म में कुछ पैसा वैसा कमा लेंगे तो दान पुण्य करेंगे, अच्छा काम करेंगे, तभी भगवान आपको अगले जन्म में राजा के घर में पैदा करेगा। तो इस जन्म में कुंडली सुधारिए और इस जन्म को भी सही कर लीजिए और अगले को भी सही कर लीजिए, नहीं तो गड़बड़ में तो ये भी खराब रहेगा और अगला भी सही नहीं होगा। ठीक है जी। तो चीजों को समझिए, ज्योतिष को मजाक मत समझिए। अब आप कह देंगे ये पांच राशियों के नाम लिए, अब तो सितंबर में ये तो मंगल ग्रह पे जाकर जमीन खरीद लेंगे, इनके पास तो इतना पैसा आ जाएगा। ऐसा थोड़ा ना हो जाएगा। अरे भैया जो काम करेगा उसका हो जाएगा, जो सितारों को मजबूत करेगा उसका हो जाएगा, और जो नहीं करेगा वो ऐसे हमारी वीडियो सुनेगा, ज्ञान सुनेगा, फिर हमारी वीडियो क्या इनकी वीडियो अच्छी नहीं है, इनकी वीडियो सुनो लेकिन होता कुछ नहीं है, लाओ दूसरे की सुनते हैं। दूसरा कहेगा कि अब मंगल के ग्रह के साथ साथ शनि ग्रह पे भी जमीन खरीद लोगे, फिर महीने के आखिर में आप कहोगे सब बेकार है, सब बेकार है, किसी का कुछ नहीं होता, सब पैसा कमाने के लिए वीडियो बनाते हैं, सब पागल बनाते हैं। पागल हम नहीं बना रहे आपको, आप अपने आंखों से पट्टी को उतारिए और अपनी जिंदगी को समझिए। अब आपके लिए कोई क्यों काम करेगा? आपने किसी के लिए कुछ किया आज तक? नहीं किया, और जिसके लिए किया होगा उसने आपके लिए भी किया होगा। तो जागिए, ये छोटा सा जीवन है, इसको सही करने के लिए अपनी कुंडली की जांच कराइए और सही उपाय करिए। एक बार करा लीजिए, उस पर छुट्टी है ना। बचपन में पैदा हुए थे तो चार पांच इंजेक्शन लगे थे ना, जो भी डॉक्टर लगाते उसके बाद सारे जीवन को इंजेक्शन लगे नहीं लगे ना, बस कोरोना आया तब दो तीन लगे। तो एक बार इंजेक्शन लगा लीजिए, उपाय हो गया, सारी जिंदगी ऐश करिए। बाकी कोई समस्या, कोई जानकारी है तो दिए गए नंबरों पर संपर्क करिए। हरिओम, नमस्कार।